नमस्कार आदाब स्थ्रियकाल कैसे हैं आप दोस्तों मैं हूं डॉक्टर परमजीद आप देख रहे हैं डॉक्टर एजूकेशन और आज हम बात करेंगे स्वय के बारे में जी हाँ एक बहुत हाई प्रोटीन वेजिटेरियन सोर्स है पर इसके साथ बहुत सारे भिन भिन प्रकार के मित्स और कई सारे गलत धारनाएं जुड़ी हुई है कई सारे डाउट्स हैं आज उसे क्लियर करेंगे इसके अंदर बहुत ही बढ़िया मातरा में खाय प्रोटीन होता है जो के दो क्वालिटी बोलते कई बार वह is equal to that of the animal protein, अच्छी quality का protein होता है, that means amino acid profile बहुत अच्छा होता है, इसका मतलब यह है कि अगर आप केवल-केवल सोया खाके भी अपना protein complete करेंगे, तो भी आपकी body के लिए sufficient होगा, तो सोया बीन को जो है Asia के अंदर 1950 से बहुत लंबे समय से cultivate किया जा रहा है, पुरी दुनिया भर में produce होता है, सोया बीन आपके dietary supplements में भी डाला जाता है, सोया बीन के अंदर सोया protein, isoflavones, जो के तरीके से female estrogen के जैसे hormones होते हैं, वो भी आप कई बात देखेंगे, मगर यह बहुत माइड होता है, आपके बाड़ी में किसी प्रकार का change लाने के लिए insufficient होता है, सोया प्रोड़क्स जो है कई बार menopausal symptoms, bone health, memory, high blood pressure, high cholesterol के लिए भी promote किये जाता है कि अच्छे हैं, ऐसा अगर एफेक्ट देखें इन चीजों का तो बहुत minimal होता है, तो एक सच कोई major effect treatment purpose से नहीं हो सकता, but yes, it is good to take protein sources regularly, so health benefit में क्या कोई सोया आपका cholesterol कम कर पाएगा, कुछ रिसरचे में देखते हैं कि हाँ, सोया बीन से regular protein खाने से सोया बीन में थोड़ा fiber supplements fiber भी है, तो उससे थोड़ा cholesterol कम हो सकता है, but that depends आपकी बाकी lifestyle के एक तरफ से सोया दूसर तरफ से बाहर का junk food खाने तो उससे नहीं होने वाला exercise नहीं एक्सराइज नहीं होगा तो उससे थोड़ा प्लस सोया माइट है, right? same way अगर FDA की बात करें तो 25 grams per day of soya bean आपके heart disease के risk भी कम कर सकता है ऐसा हमारे FDA में बताया तो बहुत अच्छी बात है और soya bean जो है उसके अंदर polyunsaturated fatty acids, fiber, minerals, vitamins, low saturated fat contents अच्छे हैं isoflavones जो के हमने बताया वो hormone related cancers, breast cancer जैसे cancers को भी help करता है और एक अच्छी मातरा में अगर आप खाते हैं तो आपके फीमेल में ओवेरियन cancer, breast cancer के रिस्क भी कम होते है तो soya bean खाना है healthy है फीमेल्स के लिए बहुत अच्छा है और मेल्स के लिए भी पीमेल्स में या कहलेजिए जिन लोगों को पोस्ट नीनोपॉजल लेने पीरेट आने बंद होगा है उसके snacks भी अवेलेबल है और उसी के बने हुए imitation meat products भी market में बहुत अच्छे तरीके से अवेलेबल है तो इन सब चीजों में से आप ले सकते हैं process food थोड़ा कम खाएं तो जाद अच्छा होगा soya supplements के अंदर जो isoflavones होते हैं वो भी cancer को prevent या कम करने में help करते हैं उसी प्रकार के जो उने बताएं female cancers के breast और cervical cancer उसी के अलावा post-menopausal symptoms या menopausal symptoms जो आते हैं hot flashes उसमें भी कई बार वो effective होते हैं लेकिन यह इस research में proven नहीं तो soy जो है वो बहुत सारे अलग-अलग products में मिलता है जैसे के soya floor whole soya bean, temp tofu soya milk इन सभी में अच्छी quantity में soya bean आपको soya products मिलेगा तो फाइंड जरूर इसके nutrition label को जरूर पढ़िएगा कि उसके अंदर soya है, soya isolate और protein content उसका अच्छा होना चाहिए अगर soya होते हुए अभी protein उसका 20%, 30%, 35% तो कोई logic नहीं है उसको लेने का उससे अच्छा simple soya bean की आप soya granules या soya chunks भी खा सकते है soya isoflavonoids जादतर लोगों चीजों में आपको मिल जाएगा soya के अंदर side effects है की नहीं सबसे पहला side effect जो बहुत ही simple है वो है allergy अगर आपको soya से allergy है तो allergic reactions आने के risk होते है और उसके अलावा stomach upset होने का risk होता है पेट में तोड़ा बहुत constipation diarrhea होने का और कुछ लोग जिनके अंदर already बहुत ही कम मातरा में अगर वो iodine लेते हैं iodine की deficiency है तो soy एक goitrogen जैसा act करता है यह goitrogens वो इस प्रकार के foods है कि अगर आपका thyroid होने वाला है तो इसके वज़े से हो सकता है तो soy आड़ करने से हो जाए लेकिन यह goitrogenic effect जो होता है यह कच्चे soy में होता है अगर उस तरीके के goitrogen उसमें soy आता है उसमें पतागोबी, broccoli इस परकार के cruciferous vegetables आते है इनको अगर आप बढ़िया से पका लेंगे अच्छे से पका लेंगे तो इसकी खतम हो जाती है तो soy लेने से कच्चा खाने से uncooked soy लेने से दिक्कत हो सकती है तो वो नाख है और iodine की कमी ना हो इसलिए iodized नमक का इस नमाल करें चाहें वो कोई भी नमक हो और side effects में ऐसे कोई evidence नहीं है कि इसके वज़े से cancer होता है या इसके वज़े से कोई और बीमारी होती है और क्या यह किसी प्रकार से किसी भी person के लिए unsafe है ऐसा नहीं है बहुत ही जादा मात्रा में protein का intake pregnancy या child age में नहीं करना चाहिए इसलिए चोटे बच्चों के case में बहुत जादा मात्रा में सोया नहीं दिया जाता लेकिन आप मानेंगे छोटे बच्चों के case में भी आपके जो बच्चों के foods होते हैं जो प्रेपरेशन उनमें भी कई बार protein का source बनता है बच्चों के बड़े हैं कोई भी हो 25 ग्राम पर डे सोया लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा 50 ग्राम पर डे सोया भी ले सकते हैं और maximum 100 ग्राम तक आप बिना जिजक के ले सकते हैं 60 ग्राम सोया पर डे का average कई सारे देशों में Asian देशों में कई जगा खाया जाता है पर याद रखी इस सेफ है 100-200 ग्राम तक भी आप ले सकते हैं 100 ग्राम पर डे सकते हैं 60-50 ग्राम तक आपको प्रोटीन देदेगा सोया देखो जैसे मैंने कहाता है infant formulas में भी available है जो बच्चों में यूज किया जाता है उन बच्चों में जिनमें डूद की allergy हो और उसमें कोई भी किसी भी प्रकार का side effect नहीं होता लेकिन isolated soy products जिसमें सिर्फ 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 protein होता है वह नहीं recommend किया जाता because protein बहुत हाई मातरा में बच्चों के अंदर उत्रना भी नहीं जाता carbs की ज़रूर होती है वह बहुत high activity वाले लोग होते है अगर सिर्फ प्रोटीन खिलाएंगे तो उनके अंदर ketosis होना लगेगा carbs नहीं होगा इसलिए यह चीजिए एक अच्छी average मातरा में इंकलूड करें अपने डॉक्टर से अपने पीडियाटिशन से बात कर सकते हैं इन प्रकार के सब्सक्राइब आप गारे और दॉक्तर डुर में दो नो इसे आप शून क मblog प्रच्छाब निस नम्र, थैक्य।